काईलाग पशु आहार, संपूर्ण पोशन दूद की बहार काईलाग का वादा, सेहत और लाग सबसे स्यादा अधिक जानकारी के लिए संपर्ट करें अधिक आप आप सूचिए कि आप कई चीजें देते हैं दूद बढ़ाने के लिए लेकिन अगर दूद बढ़ाने वाली या दूद बनाने वाली ये गरंतियों में ही कोई दिक्कत है तो फिर कैसे ठीक होगी, आज के इस वीडियो में मैं ऐसी तीन दवाएं त्री मूर्ती के बारे में बताने जा रहा हूँ जो कि होमियोपेतिक है, किसी भी परकार का कोई साइड इफेक्ट नहीं है और मिल्क ग्लेंड को बेटर बनाने के लिए बहुत ही शांदार एक फोर्मूला है देखिए, फोर्मूला बताने से पहले एक छोटी सी बात आपको बता देता हूँ कि कभी भी हमें मिल्क ग्लेंड को प्रोपर करना है तो उसके लिए जरूरी है कि आप अपने पस्तु के डिवार्मिंग करवाएं और उसे केल्शियम दे केल्शियम जो भी आप जिस फोर्म में भी दे रहे हैं उस फोर्म में आप केल्शियम दे दे, कोई दिकर नहीं है कई लिक्विड देते हैं, कई पाउडर फोर्म देते हैं किसी भी परकार की हूँ है, दोनों चीजे ये फोर्मूला देने से पहले थोड़ी सी ज़रूरी है तो यह आप देख लेना यानि डिवार्मिंग होनी चाहिए मिनरल मिक्सर रेगुलर चलना चाहिए इसके अलावा मिल्क ग्लेंड ग्रो करवाने के लिए लिक्विड या पाउडर फोम में केल्शियम देना चाहिए यह इतनी बाते आप जब कंप्लीट कर लेते हैं तो अगला जो चेप्टर आता है त्री मूर्ती जो तीन दवाएं हैं उनका और वो है यह तीन होमेपेती है जो आपको दिख रही है जिसमें से देखिए अगर हम पहली की बात करें तो पहली है कलकेरिया फ्लॉर कलकेरिया फ्लॉर जो हमें 200 पोटेंसी में लेनी है नमबर वन कलकेरिया फ्लॉर नमबर टू है कलकेरिया कार्ब कलकेरिया कार्ब भी हमें 200 पोटेंसी की लेनी है नमबर थ्री जो है वो है कलकेरिया फॉस नमबर थ्री कलकेरिया फॉस ये तीनों हमें लेनी हैं और तीनों की ही हमें पर डे दस दस ड्रॉप सुबह और शाम जिस गाई में इसका हमें अडर ग्रो करवाना है यानि जिसकी मिल्क ग्लेंड को प्रॉपर करना है दूद बढ़ाना है तो उसके लिए आप मिल्क ग्लेंड प्रॉपर करने का ये फॉर् जांचा फर्का और सुरक्सित तरीका है इससे आप क्लियर कर सकते हैं कि मिल्क ग्लेन ग्रो होगी ही होगी इसके अलवा अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई प्रशन है आपके दिमाग में या कोई भी आपकी क्योरीज है किसी गाय में इसके दूद से लेकर के या किसी भी इशूस से लेकर के तो आप हमें कमेंट जरूर करें हमने आपके कमेंट्स को लेने के लिए एक अलग से चैनल बनाया है जिसका नाम है रामावत वैट ग्यान उस पर हम क्या करते हैं आप लोगों के सारे कमेंट्स लेते हैं ताकि किसी भी प्रकार की दिक्कत आपको हो तो उससे दूर किया जा सके